हेलो गाइस, आज हम सीखेंगे कि किसी भी फोल्डर को पासवर्ड देने के लिए क्या करते हैं। आप अगर आप चाहते हो कि आपके पास बहुत सारी इंपॉर्टेंट फाइल है, उसको कोई देख ना सके, तो उसके लिए अपने एक पर्सनल फोल्डर बनाइए और उस फोल्डर को लॉक करके रख सकते हैं। तो सबसे पहले लॉक करने के लिए हमें इसमें क्या करना पड़ेगा, हमें जाना है गूगल क्रोम के अंदर। तो जैसे ही गूगल क्रोम में आप जाएंगे, जाने के बाद इसमें दोस्तों आपको एक विन आर आर के नाम से ये मैंने किया हुआ क्लिक, इसमें डाउनलोड करना पड़ेगा। सिंपल क्लिक करेंगे दोस्तों, क्लिक करने के बाद सिंपली आपके सामने ओपन हो जाएगा। आपको जो फर्स्ट वाला ऑप्शन दिख रहा है WinRAR download latest version, simply click करेंगे। देन क्लिक करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, सिंपली इसमें क्लिक कर देना, ये डाउनलोड हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है तो मैं यहाँ से डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ। तो हम सिंपली चलेंगे, मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने कहाँ पर डाउनलोड किया हुआ है। सिंपल यहाँ क्लिक करेंगे तो मैंने यहाँ पर ये डाउनलोड किया हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं। हम्म, कहाँ गया ये हमारा। सो मैंने इसमें कहीं डाउनलोड किया हुआ है। सिंपल मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। और जब आप इसको डाउनलोड कर लेंगे तो आपको सिंपली क्या करना है कि इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के लिए कुछ नहीं, सिंपल क्लिक कर देंगे तो ये इंस्टॉल्ड हो जाएगा। अब इंस्टॉल्ड होने के बाद आपको क्या करना है, सिंपल हम चलते हैं तो आप देख रहे होंगे कि मेरे पास एक फोल्डर बना हुआ है राजा के नाम से, ये रहा, ये फोल्डर है एक। अब इस राजा का जो फोल्डर बना हुआ है, सबसे पहले हम इसके ऊपर क्या करेंगे, लेफ्ट क्लिक करेंगे। लेफ्ट क्लिक करने के बाद राइट क्लिक करना है और राइट क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है। ये एक ऑप्शन आता है ऐड टू आर्काइव, इसके अंदर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब इसमें आप देखेंगे दोस्तों कि ये आपसे कहता है कुछ यहाँ पे लिखा है कंप्रेशन मेथड, तो सिंपल यहाँ साइड में क्लिक करना। ये क्या करता है, जो आपकी फोल्डर है ना उसके साइज को भी कम कर देता है। अब इसमें कुछ ऑप्शन आ रहा है, अगर बेस्ट लिखेंगे तो बेस्ट में क्या होगा, जो अच्छी से अच्छी पॉसिबिलिटीज है वो कर देगा। इसका मतलब हम बेस्ट भी रखेंगे, जिससे क्या होगा, इसके साइज जो ये कम कर देगा। अगर आप सिंपली करते हैं स्टोर, तो स्टोर में ये क्या करता है कि जो आपका साइज है उसी को एज इट इज ये रखता है। तो हम सिंपली करेंगे बेस्ट पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, इस पॉइंट में आना, लिखो सेट पासवर्ड लिखा हुआ, मैं सिंपली क्लिक करता हूँ इसके अंदर। अभी आपसे पासवर्ड मांगता है, तो पासवर्ड मांगने के लिए मैं इसको एक पासवर्ड दे देता हूँ सिंपली, और नीचे दोबारा फिर पासवर्ड मांग रहा है, मैंने दोबारा फिर टाइप कर दिया है। करने के बाद आपको जो एनक्रिप्ट फाइल नेम्स है ना, इसको क्लिक कर देना है और सिंपल यहाँ सब करेंगे ओके। जैसे ही ओके करेंगे थोड़ा सा टाइम लेता है और आपका ये सिंपली लॉक लग चुका है। सो जैसे मैंने यहाँ से इसको किया, करने के बाद आप देखेंगे कि ये एक तो है, साथ में एक अलग से राजा के नाम से ये फोल्डर बन के आ गया विनारा के अंदर। अब होगा क्या, अगर मैं इस फाइल को ओपन करूँ, डबल क्लिक करता हूँ, मैं ओपन होगा ये, तो ये आपसे पासवर्ड मांगेगा। अब मैं इसमें अपना पासवर्ड दे देता हूँ सिंपली, देन हम क्या करेंगे, एंटर करते हैं और ये ओके हो जाएगा। अब देखिए जो हमने इसके अंदर एक फाइल बनाया था वो फाइल इसके अंदर आ रहा हो। जैसे ये राजा है और राजा के अंदर मैंने कुछ फाइल स्टोर किया हुआ था, वो फाइल मेरे यहाँ अंदर शो हो रहा है, जैसे ये भी अब मैं ये चाहता हूँ, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये जो राजा वाली फाइल है इसको हम यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। अब मैंने सिंपली क्लिक किया, left click then right click करके डिलीट कर देते हैं। अब डिलीट करने के बाद आप देखेंगे फाइल है। अब कल को आप ये चाहते हो कि ये जो फाइल है जैसे पहले था मेरे पास वैसे ही हो जाए, कन्वर्ट फोल्डर में हो जाए आर आर से हटके। सो उसके लिए क्या करना, सिंपल इसमें क्लिक करना है, लेफ्ट लेफ्ट क्लिक करने के बाद आपको करना दोस्तों राइट क्लिक है। राइट क्लिक करने के बाद आपको कुछ नहीं करना, बस ये लिखा ऊपर एक्सट्रैक्ट फाइल दिख रहा है दोस्तों, इसमें सिंपली क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, नीचे जाकर बस करना है ओके। जैसे ही ओके करेंगे तो आपको फाइल क्या होगा, ये पासवर्ड मांग रहा है आपसे, मैं पासवर्ड टाइप कर देता हूँ और सिंपली मैं करता हूँ ओके। ओके करने के साथ ही क्या होगा कि आपका ये देखिए जैसे इट बन गया। आप देखेंगे राजा के नाम से ऊपर एक फोल्डर आ चुका है। दोस्तों ये आपका जो पहले फाइल था, फोल्डर था, वही है। अब मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरे ये वाला है, जो बाद में हमने आर आर के अंदर बनाया था, मैं इसको हटाना चाहता हूँ, तो सिंपली क्लिक करके देन अपना राइट क्लिक करके आप इसको यहाँ से डिलीट कर सकते हैं दोस्तों। तो इसी तरह से आप अपने फोल्डर को पासवर्ड लगा सकते हैं, उसको लॉक कर सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much.